हेलो दोस्तो नमस्कार दोस्तो आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं इत्रिफल किसनी जी के फायदे के बारे में जो आप सब इस वीडियो में देख सकते हैं दोस्तो ये मैंने हमदर्द कमपनी का लिया हूँ और यह हमदरत कमपनी के एक बहुत ही बहतरीन दवा है इत्रिफल किसन जी और इसका इस्तिमाल कई अनेक रोगों में किया जाता है लेकिन सबसे पहले जानते हैं इसके फर्मूले के बारे में कि किनकी दवाओं से मिलकर इत्रिफल किसन जी बनाया गया है जो इसमें दवा है दोस्तों पुष्ट हलेला, हलेला काबूली, हलेला सिया, पुष्ट बलेला, आमला, किसनीजी सुस्क, रोगन बदाम और साध ऐसे दवाओं से मिलकर ये दवा बनाया गया है और इसका किशनी जी नाम इसलिए रखा गया है कि इसमें जो में दवा है ओ है धनिया और उसी के मिस्ण से दवा बनाया गया है दोस्तो इत्रिफल किशनी जी इसका इस्तमाल पाचन क्रिया को सुधार करने के लिए किया जाता है अगर आपका पाचन किरिया सही से काम नहीं करती है खाना सही से नहीं पचता है तो इत्रिफल किसनी जी सही से पचाती है और पाचन किरिया को मजबूत करती है अगर आपको गैस की समस्या है तो गैस की समस्या को भी ठीक करती है इत्रिफल किसनी जी दोस्तों ये कबज को तोड़ती है अगर आपको कितनी भी पुरानी कबज की समस्या है तो इत्रिफल किसनी जी कबज को तोड़ती है और कबज की समस्या को ठीक करती है और ये एक brain tonic है अगर आपके सर में दर्द रहता है और आपका दर्द पुरानी है और दर्द में अराम नहीं मिलता है तो आप इत्रिफल किसरीजी के इस्तिमाल करिए दोस्तों ये और सर दर्द को ठीक करती है अगर दोस्तों मुतिया बीन की समस्या है किसी को तो इसके इस्तिमाल से मुतिया बीन को बढ़ने से रुकती है अगर जिनको मुतिया बीन की समस्या हो जाती है तो आखों में धीरे धीरे बढ़ती है और अंधेरा कर देती है तो इसके इस्तिमाल से मुतिया बीन को बढ़ने स इतना आप उतना पर इसको श्टाप कर देती है इतना यह बेख़ रही काम करती तो सब्सक्राइब पश्रण से नहीं ले सकते हैं कियोंकि यह दवा जोड़ी होती है और इसको सहत के मिश्रण से बनाए यानि इसे सुगर के पेसेंट नहीं ले सकते हैं क्योंकि ये दवा मिठी होती है दोस्तों इस त्रिफल किसने जी लेने का तरीका यानि कैसे इसे सेवन करना है दस ग्राम की मात्रा में सोते वक्त यानि रात में सोते वक्त आपको हलका गुनगुना पानी से लेना है अगर आप इसका कुछ दिन तक इस्तिमाल करते हैं तो बहुत ही बहतरी रिजल देखने को मिलेगा तो दोस्तो आज की जानकारी कैसी लगी आप लोगों को अगर अच्छा लगा है तो हमारे इस चैनल को सस्क्राइब करिए और बेल आइकन घंटी प्रेस करिए और लोगों में सेयर करिए नमस्कार दोस्तो